नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर के लिए एक बहुत बुरी खबर आई है CBI के हवाले से, क्योंकि k kavitha की जिस तरीके से ग्रिलिंग हो रही है, जो सवालों के बौछार किए जा रहे हैं, उसमें k kavitha बुरी तरीके से फंस गई है। यह खबर सुनते ही ये आम आदमी पार्टी और तमाम ये चट्टे बट्टे इसके जो हैं, ये पूरा गैंग हाहाकार मचा हुआ है कि k kavitha क्या करेगी, क्योंकि ईडी ने बताया है कि 10 ऐसे सवाल जिसमें k kavitha पूरी तरीके से उलझ गई, जवाब नहीं दे पा रही है। और तो और जो जानकारी मिल रही है कि आज 10 बजे से जो लगातार पूछताछ का सिलसिला शुरू हुआ, वो तमाम चीजें बाकायदा उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो रही है और जवाब लिख कर लिया जा रहा है। k kavitha फंस गई है, क्योंकि सवाल ऐसे हैं, एक एक सवाल मैं आपको बताऊंगा, और ये सवाल ऐसे हैं कि जिसका जवाब देते k kavitha को बन नहीं रहा। और कुछ एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि अगर इन सवालों के जवाब और इन सवालों से जुड़े हुए सबूत CBI और ईडी के पास है तो k kavitha को कोई दूसरा रास्ता नजर नहीं आएगा। एकमात्र बचने का तरीका सरकारी गवाह बनने का है। और यही वजह है कि आम आदमी पार्टी में हाहाकार मचा हुआ है। सवालों का नेचर ही कुछ ऐसा है। तो सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं कि जो पहला सवाल पूछा गया k kavitha से CBI के द्वारा, सवाल नंबर 1, इंडो स्पिरिट कंपनी से आपका कनेक्शन है क्या? इंडो स्पिरिट कंपनी, इस कंपनी के जरिए शराब घोटाले के माल को इधर से उधर किया गया। ये आम आदमी पार्टी वाले पूछते हैं, मनी चेन कहां है, कैसे ये साबित होगा, कोई पैसा मिला नहीं, कोई कुछ हुआ नहीं। लेकिन ये इंडो स्पिरिट के जरिए पैसे का आदान प्रदान हुआ। तो उनसे पूछा गया कि इंडो स्पिरिट के बारे में मालूम है? और इससे ही दूसरा सवाल जुड़ा हुआ था, सवाल नंबर 2, क्या बुच्ची बाबू और अरुण रामचंद्रन पिल्लई के जरिए समीर महेंद्रू की कंपनी इंडो स्पिरिट में आपने 65% की हिस्सेदारी हासिल की? अब ये तो कागज पे है, ये तो कागज पे है कि इंडो स्पिरिट में आपने 65% उसमें स्टेक क्या आपने लिया?
अब ये तो बड़ा दिक्कत है, अगर है तो कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि कागज और सबूत है इसके, और अगर सबूत है तो इसका मतलब है कि माल k kavitha के पास भी पहुंचा, तो बचेंगे कैसे? सवाल नंबर तीन, विजय नायर से आपकी मुलाकात कब और किसने करवाई? यह बड़ा अहम सवाल है और आम आदमी पार्टी के लिए सबसे बड़ी मुश्किल इन्हीं सवालों के जवाब से होने वाला है। विजय नायर तो दिल्ली में arvind kejriwal का दाहिना हाथ था, जो कैंप ऑफिस है चीफ मिनिस्टर का शीश महल के बगल में, उसका एक तरीके से अनडिक्लेयर्ड बॉस हुआ करता था। विजय नायर वही व्यक्ति है जिसको kejriwal शराब व्यापारियों के जरिए कहवाता था कि मेरा बच्चा है, ये जो कहे वो काम करना। तो क्या kavitha ने विजय नायर से मुलाकात की? क्योंकि इसकी पूरी जानकारी, सारा डिटेल ईडी और CBI के पास है। कबूल तो करना पड़ेगा, कबूल नहीं करेंगे तो फिर अगला सवाल का जवाब। सवाल नंबर चार, क्या विजय नायर को सौ करोड़ रुपए आपने दिए और कहां से कैसे पैसा इकट्ठा किया गया? कुल मिलाकर के बात वही है, ये सौ करोड़ रुपए और उसमें k kavitha की संलिप्तता। कहानी वहीं से घूम फिर के आ रही है। CBI ने कोर्ट को बताया कि ये जो रामचंद्रन पिल्लई बिजनेसमैन, जब उसे मालूम चला कि दिल्ली के अंदर शराब के व्यापार को प्राइवेटाइज किया जा रहा है, वो दिल्ली आकर के मुलाकात करता है, लोगों से बातचीत करता है और kejriwal से उसकी मुलाकात होती है तो kejriwal कहते हैं कि भाई आप जाओ वापस, साउथ का सारा काम k kavitha देख रही है। k kavitha से उनकी मुलाकात होती है, k kavitha कहती कि सौ करोड़ रुपए दिल्ली पहुंचवाने हैं, आम आदमी पार्टी को देना है। तो ये सारी सवालों का जवाब और ये पैसा किसको कहां देना है, ये सारी चीजें विजय नायर हैंडल कर रहा था। सवाल नंबर पांच, बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को दिल्ली के एक पांच सितारा होटल में किसने मीटिंग बुलवाई थी और उसमें आपके साथ कौन-कौन शामिल था? यहीं से होता था, चार्टर प्लेन से लोग आते थे और दिल्ली के पांच सितारा होटल के अंदर मुलाकातें होती थी। डीलिंग सेटिंग के कानून ऐसे बना देना, हमें ऐसे फायदा होगा और हमारा इतना फायदा होगा तो आपको भी इतना वापस किया जाएगा।
तो वो मीटिंग की डिटेल ईडी और तमाम जो और भी लोग पकड़ाए हुए हैं जो ईडी के गिरफ्त में है, उन लोगों ने कबूला है कि कविता को भी कबूलना पड़ेगा। सवाल नंबर छह, मीटिंग में क्या तय हुआ और क्या वहां पॉलिसी का ड्राफ्ट नोट भी आपको दिखाया गया था? यह है असली सवाल कि ये जो आप फाइव स्टार होटल में मिलने के लिए आई और भी लोग थे, क्या वहां पहली बार आपको कि kejriwal सरकार किस तरह का कानून लेकर के आ रही है उसका फर्स्ट ड्राफ्ट क्या वहां पे दिखाया गया कि ये कानून हम बना रहे हैं? कहानी क्या है? पहला ड्राफ्ट दिखाया जाता है, ये लोग कहते हैं कि नहीं इसमें ये चेंज कर दो, इसमें ये चेंज कर दो। यही डीलिंग और सेटिंग होटल के कमरे में हो रहा था। कविता को जवाब देना पड़ेगा कि वहां क्या हुआ। सवाल नंबर सात, आपकी फोन पर पहली बार मनीष सिसोदिया से बात कब हुई थी और किसके जरिए हुई? यही तो मेन सवाल है। और यही वजह है कि जैसे ही CBI की एंट्री होती है इस घोटाले में, सारे लोग अपना फोन तोड़ना चालू कर देते हैं। और यही वजह है kejriwal भी अपने फोन का पासवर्ड नहीं दे रहा है। सब वो कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, वही कहानी है। मनीष सिसोदिया ने नौ फोन तोड़ दिए और अब तक ईडी और CBI ने बताया है कोर्ट को एक सौ इकहत्तर फोन, 171 phones have been destroyed. किस लिए भाई? तुमने चोरी नहीं की, फोन क्यों तोड़ रहे हो? और कोई छोटे छोटे फोन नहीं, सब आईफोन है। पासवर्ड नहीं दे रहा है kejriwal, क्यों नहीं दे रहे हो? कट्टर ईमानदार हो, तुमने कुछ किया ही नहीं, तुम बिल्कुल सत्यवादी जीवन जीते हो, कोई गलत काम नहीं करते हो, फोन का पासवर्ड देने में क्या दिक्कत है? यही दिक्कत है और इसलिए पूछा जा रहा है। और जब ये सवाल पूछा जा रहा है तो आप ये यकीन मान लीजिए कि CBI के पास, ईडी के पास इसके पक्के सबूत हैं कि मनीष सिसोदिया और k kavitha से कब कब कहां कहां कैसे कैसे फोन पे बातचीत हुई। झूठ बोलोगे तो पकड़े जाओगे, सच बोलोगे तो पकड़े जाओगे। यही तो स्टाइल है CBI और ईडी का। सवालों को ऐसे घेर के बनाते हैं कि सामने वाला कोई भी जवाब देगा तो फंस जाएगा। और इसलिए kejriwal इन लोगों से भी चतुर है। सवाल kejriwal से पूछा जाता है तो कहते मुझे याद नहीं, मुझे पता नहीं है, मेरी मेमोरी खत्म हो गई। याद है आपको सत्येंद्र जैन ने सीधे कह दिया था मुझे कोरोना हो गया था, कोरोना की वजह से मुझे जो है सारी याददाश्त चली गई है my Lord. अब तो बताना पड़ेगा। सवाल नंबर आठ, विजय नायर से हुई बातचीत के बाद आप डायरेक्ट arvind kejriwal से मिली थी? भाई ये बता दो kejriwal से मुलाकात हुई या नहीं हुई?
और यह सवाल अपने आप में बता रहा है कि विजय नायर से तो तुम्हारी मुलाकात हो गई, उसकी तो सबूत है हमारे पास। क्या उसके बाद तुमने kejriwal से मुलाकात की? यही सब ऐसे सवाल है कि कोर्ट में जाती है कि kavitha कहती है कि मेरा बच्चा छोटा है, एग्जाम दे रहा है, मुझे बेल दे दीजिए माय लॉर्ड। मां की वेदना को समझिए। ये घोटाला जब कर रहे थे आप लोग सब मिलके, तब ये समझ में नहीं आ रहा था कि आप एक मां हैं, पकड़ी जाएंगी तो फिर बच्चे के ऊपर भी असर होगा। सवाल नंबर 9, हवाला कारोबारियों अप्रूवर्स विटनेस के 161 और 164 के स्टेटमेंट्स हैं, जिसमें गोवा में हवाला के जरिए आरोपी राजेश जोशी ने 11 करोड़ रुपए गोवा भेजे थे। आपको क्या इसकी जानकारी थी? सीधा सीधा सवाल है। पैसे हैदराबाद से गोवा भेजा गया राजेश जोशी के जरिए, 11 करोड़ रुपए भेजे गए। क्यों यह सवाल पूछा जा रहा है? क्योंकि CBI ने कोर्ट के अंदर यह क्लेम किया है कि जो 100 करोड़ रुपए एडवांस में, भाई, भाई बहुत बड़े बड़े घोटालेबाज हमने देखे। घोटाला होता है किसी कानून में, कुछ काम, काम करने के बाद पैसे लिए जाते हैं। हिंदुस्तान के इतिहास में ये kejriwal का, ये तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर arvind kejriwal का अनोखा घोटाला है जिसमें पेमेंट एडवांस में होता है। हर जगह उसने एडवांस में ही पैसे लिए। ये कहता है मैं तो बनिया हूं, धंधा करने मुझे बहुत अच्छी तरीके से आता है। वाकई आता है। इस घोटाले के डिटेल्स को पढ़ने और समझने के बाद तो यही लगता है कि आप जो है धंधा करने में बड़े एक्सपर्ट हैं। सवाल नंबर 10, आपके पीए के 164 के स्टेटमेंट हैं, आरोप है कि आपके कहने पर अभिषेक बोइनपल्ली ने बड़ा अमाउंट हवाला के जरिए कैश के रूप में गोवा भिजवाया था। लीजिए, पीए ने ही सारे राज खोल दिए। पीए को आपने पे नहीं किया होगा ठीक से, जलील करती होंगी, इसलिए उसने 164, 164 का मतलब मजिस्ट्रेट के सामने दिया गया बयान है, इसको बदला नहीं जा सकता। और ईडी के सामने अगर ये बयान दिया गया है तो ये अपने आप में एक सबूत है। तो आज इन 10 सवालों के जरिए k kavitha को CBI ने अपने जाल में पूरी तरीके से फंसा लिया है। आज उनका जो जवाब होगा, उस जवाब के बाद ये तमाम लोग जो इन सवालों में अलग-अलग किरदार हैं, उनके आमने सामने बिठाया जाएगा। जिन लोगों ने k kavitha के रोल के बारे में ईडी और CBI में बयान दिए हैं, उनको आमने सामने बिठा करके पूछताछ किया जाएगा। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा।
k kavitha अपने आप को बचाने के लिए उसके पास सीधा और सिंपल रास्ता जो उसको नजर आ रहा है वो यही है कि सरकारी गवाह बन जाओ बाकी लोगों की तरह। और k kavitha अगर अप्रूवर बन जाती है तो kejriwal का खेल खत्म, kejriwal की राजनीति खत्म। आम आदमी पार्टी का क्या होगा? तो ये sanjay singh और बाकी लोग जो है वो अपना चलाएंगे, आतिशी मार्लेना और सौरभ भारद्वाज जो है वो पार्टी को आगे लेकर के जाएंगे, लेकिन arvind kejriwal की राजनीतिक करियर का जो है पूरी तरीके से अस्त हो जाएगा। आप देखते रहिए capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।